नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग IC 741 को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि IC 741 होता क्या है और फिर हम लोग देखेंगे इसका Pin diagram. ओके, फिर सिग्निफिकेंस भी देखेंगे, 741 जो नंबर है इसमें इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है, है ना। तो हम लोगों ने लिखा है यहाँ पर what is IC 741। IC 74 actually में क्या होता है, तो इसका आंसर होता है जनरल पर्पस op amp. मतलब IC 741 जो है एक जनरल पर्पस ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता है। ठीक है, देखिए एक्चुअली में क्या होता है कि जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर है इसके जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनको एक चिप पर फैब्रिकेट किया जाता है, एक चिप पर बनाया जाता है और उसी चिप को हम लोग कहते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट, मतलब आईसी। उन्हीं में से एक हमारा IC 741 है और IC 741 जो है एक बहुत कॉमन है ऑपरेशनल एम्पलीफायर जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स में यूज किया जाता है। तो समझ में आ रहा है what is IC 741? It is a general purpose operational amplifier. Okay, अभी इधर हम लोगों ने Pin diagram बनाया है। ये जो आप देख रहे हैं ये एक्चुअली में Pin diagram है IC 741 ऑपरेशनल एम्पलीफायर का। इस Pin diagram को कहते हैं 8 pin dual in line package. Okay, यहां पर इस Pin diagram में आप देख पा रहे हैं टोटल 8 पिन्स है, 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, टोटल 8 पिन्स है। इनमें से जो सबसे पहला पिन है ये है ऑफसेट नल पॉजिटिव। ठीक है, सबसे पहला पिन क्या है? ऑफसेट नल पॉजिटिव। दूसरा पिन जो है ये इन्वर्टिंग इनपुट है। हम लोग op amp को इनपुट देते हैं ना, दो इनपुट्स होता है, एक इन्वर्टिंग एक नॉन इन्वर्टिंग। तो इन्वर्टिंग इनपुट का रोल यहाँ पर पिन 2 प्ले कर रहा है। ठीक है, और पिन 3 क्या है? ये नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है, है ना। op amp का एक और इनपुट होता है दैट इज नॉन इन्वर्टिंग, उसका रोल ये पिन 3 प्ले कर रहा है। 4 क्या है? माइनस वी है। ठीक है, 5 ऑफसेट नल नेगेटिव, ये नल है, एन यू डबल एल होता है। ठीक है, ऑफसेट नल नेगेटिव। 1 क्या था? ऑफसेट नल पॉजिटिव, ये क्या है? ऑफसेट नल नेगेटिव। ठीक है, 6 आउटपुट है, जो भी इधर इनपुट देंगे और हमको जो आउटपुट मिलेगा वो हम लोग 6 पर ऑब्जर्व करेंगे। 7 पॉजिटिव भी है, 4 में क्या था? निगेटिव भी, और 7 में क्या है? पॉजिटिव भी, और 8 होता है एनसी, मतलब नॉट कनेक्टेड। ठीक है, ये तो जान गए भाई कि पिन्स कौन कौन से पिन्स हैं यहाँ पर। अब देख लेते हैं कि इन पिन्स का फंक्शन क्या है, है ना। सबसे पहले देखते हैं कि पिन 5 और पिन 1, ये जो ऑफसेट नल पॉजिटिव है और ये जो ऑफसेट नल नेगेटिव है, इनको थोड़ा समझ लेते हैं। एक्चुअली में क्या होता है कि जो पिन 1 और पिन 5 है, है ना, एक ऑफसेट नल पॉजिटिव एक ऑफसेट नल नेगेटिव, इसको समझने के लिए हमें आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज को समझना बड़ा जरूरी है। इसको हम लोगों ने पिछली वीडियोस में डिस्कस किया है, तो अगर आपने देखा होगा तो आपका ये कंसेप्ट अभी ही क्लियर हो जाएगा। ओके, नहीं भी आपने देखा होगा तो यहीं पर क्लियर हो जाएगा।
सबसे पहले हम लोगों ने क्या देखा, पिन वन और पिन फाइव दोनों के पास क्या था, आउटपुट, अ, ऑफसेट नल था, एक का ऑफसेट नल नेगेटिव, एक का ऑफसेट नल पॉजिटिव, ठीक है। अब आपको पता है ना कि आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज क्या होता है। कभी भी जब हम लोग इनपुट पर किसी भी तरह का कोई सिग्नल अप्लाई नहीं करते हैं, वोल्टेज अप्लाई नहीं करते हैं, तब भी हमें आउटपुट पर कुछ वोल्टेज मिलता है। उसी वोल्टेज को हम लोग क्या कहते हैं, आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज। प्रैक्टिकल के केस में तो कुछ वोल्टेज मिलता है, लेकिन आइडियल के केस में वो जीरो से इक्वल होता है, है ना। तो प्रैक्टिकल के केस में हम लोग को क्या होता है, कुछ वोल्टेज मिल रहा है, उसी वोल्टेज को बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या करते थे, इनपुट ऑफसेट वोल्टेज देते हैं। क्या करते हैं, इनपुट ऑफसेट वोल्टेज देते हैं, ताकि ये जो हम लोग को ऑफसेट वोल्टेज मिल रहा है इसको बैलेंस किया जा सके, है ना। तो पिन वन और पिन फाइव के बीच हम लोग क्या करते हैं, इस आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज को बैलेंस करने के लिए, इन दोनों के बीच आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज होगा कुछ, उसको मैनेज करने के लिए, उसको ट्रिम करने के लिए हम लोग जो है एक पोटेंशियोमीटर कनेक्ट करते हैं पिन वन और पिन फाइव के बीच। ये पोटेंशियोमीटर क्या करती है, जो आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज है जो इस सर्किट में एरर पैदा कर सकती है, एरर ला सकती है, उसको ये ट्रिम कर देती है। यही है फंक्शन ऑफसेट नल और ऑफसेट नल का, मतलब पिन वन और पिन फाइव का। ओके, अब देखते हैं पिन टू और थ्री। पिन टू और थ्री यहां पर लिखते हैं पिन टू एंड पिन थ्री। देखिए पिन टू क्या है, पिन टू है हमारा इन्वर्टिंग इनपुट है, इन्वर्टिंग इनपुट है ना। और पिन थ्री हमारा क्या है, नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है, नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है। ओके, अभी हमें पता है कि op amp का दो इनपुट होता है, एक इन्वर्टिंग इनपुट और एक नॉन इन्वर्टिंग इनपुट। कोई भी सिग्नल आप जब इन्वर्टिंग इनपुट पर अप्लाई करेंगे तो आउटपुट में जो आपको सिग्नल मिलेगा वो 180 डिग्री से चेंज मिलेगा, है ना, फेज उसका शिफ्ट हो जाएगा 180 डिग्री से। लेकिन जो भी सिग्नल आप नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर देंगे उसके फेज में किसी भी तरह का कोई चेंजमेंट आपको नहीं मिलेगा जब वो आउटपुट पर आपको मिलेगा। तो पिन टू और पिन थ्री क्या है, जनरली जो op amp के इनपुट्स होते थे इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग वो होते हैं। पिन फोर और पिन सेवन पर आइए, पिन फोर और पिन सेवन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको भी समझना जरूरी है। Pin four and pin seven, pin four क्या है, पिन फोर है नेगेटिव भी, पिन सेवन क्या है, पॉजिटिव भी। ये जो नेगेटिव भी है, ठीक है, ये नेगेटिव भी स्टैंड किसके लिए करता है, ये स्टैंड करता है negative, negative power voltage supply के लिए, नेगेटिव पावर वोल्टेज सप्लाई के लिए स्टैंड करता है। ओके, देखिए यहाँ पर, और जो पॉजिटिव भी है ये किसके लिए स्टैंड करता है, ये स्टैंड करता है पॉजिटिव पावर वोल्टेज सप्लाई के लिए, ठीक है ना, वोल्टेज सप्लाई, ठीक है। पिन 4 जो है, ये जो नेगेटिव है, ये क्या होता है, नेगेटिव वोल्टेज पावर सप्लाई। और पिन 7 जो है ये पॉजिटिव भी है, ये क्या होता है, पॉजिटिव वोल्टेज पावर सप्लाई। समझ में आ रहा है? हम लोगों को पता है ना कि यहाँ पर ये जो हमारा op amp है, कुछ ऐसा op amp होता है, ठीक है, ठीक है, इस op amp में यहाँ पर क्या होते हैं, दो वोल्टेज पावर सप्लाई लगाए जाते हैं, है ना। तो इन्हीं दो वोल्टेज पावर सप्लाई को पिन 4 और पिन 7 रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब चलते हैं पिन 6 की तरफ और पिन 8 की तरफ। यहां पर लिख लीजिए पिन 6। पिन 6 क्या है, आउटपुट है, है ना, आउटपुट। जो भी इनपुट हम लोग 2 और 3 पर अप्लाई करेंगे, that input will be given out at pin 6, है ना, in the form of output, है ना। जो भी इनपुट हम लोग 2 और 3 पे देंगे वो हम लोग को आउटपुट के फॉर्म में कहाँ मिलेगा, है ना, गेन होकर के, एम्पलीफाई होकर के कहाँ मिलेगा, पिन 6 पर। पिन 6 क्या है, आउटपुट है, ठीक है, हम लोग को वहां पर आउटपुट मिलेगा, है ना। और आउटपुट क्या होता है, आउटपुट होता है जो भी हम लोग अप्लाई किए हैं, वीओ, जो भी हम लोग अप्लाई करते हैं, इनपुट जो देते हैं उनका डिफरेंस और जो गेन होता है एम्पलीफायर का, ठीक है। पिन 8 देख लीजिए, पिन 8 होता है नॉट कनेक्टेड, नॉट कनेक्टेड, है ना। तो इन सारे पिन्स का फंक्शन समझ गए हम लोग। इन सारे पिन्स में से 7 पिन्स ऐसे हैं जो वर्क कर रहे हैं, है ना, जिनका कुछ फंक्शन है कुछ ना कुछ, बट जो पिन 8 है इसका किसी तरह का कोई फंक्शन नहीं है, है ना। हम लोगों ने देखा यहाँ पर पिन 1 पिन 5 जो है आउटपुट ऑफसेट वोल्टेज को मैनेज करने के लिए होते हैं, है ना, उनके बीच पोटेंशियोमीटर कनेक्ट किया जाता है। पिन 2 और 3 इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग है। पिन 4 और 7 क्या है, वोल्टेज पावर सप्लाई के लिए। पिन 6 आउटपुट के लिए, पिन 8 नॉट कनेक्टेड है। ओके, तो अभी तक हम लोगों ने ये देख लिया कि IC 741 क्या होता है, इसका Pin diagram क्या कैसा होता है, है ना, और इसमें जो 8 पिन्स हैं, ये जो 8 पिन्स हैं, इन, इनका क्या नेम है और क्या फंक्शन है ये भी देख लिए हम लोग, है ना। फंक्शन तो अभी जस्ट देखे हम लोग ये, है ना। अब जो है हम लोग ये देखते हैं कि ये जो Pin diagram है इसमें हम लोग op amp को या ऑपरेशनल एम्पलीफायर जो कहना चाहते हैं आप, उसको मैप कैसे कर सकते हैं वो एक बार देख लेते हैं, ठीक है। फिर देखेंगे कि ये जो आईसी के साथ 741 लगा है आखिर इसका सिग्निफिकेंस क्या है भाई, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर ये op amp है, है ना, मतलब यहाँ पर क्या है, इंटीग्रेटेड सर्किट है 741। अब हमें पता है ना कि 2 और 3 क्या होता है, इनपुट होता है, है ना, एक इन्वर्टिंग एक नॉन इन्वर्टिंग। तो इसको कुछ आप ऐसे ले लीजिए, कुछ यहाँ से कुछ ऐसे ले लीजिए इसको आप कुछ इस तरीके से, ठीक है।
और सिक्स क्या होता है, सिक्स होता है आउटपुट, इसको यहाँ से कुछ ऐसे कनेक्ट कर दीजिए। अब हमें क्या पता है कि फोर और सेवन पावर सप्लाई के लिए होता है, तो एक यहाँ से ले जा करके यहाँ से कुछ ऐसे इसका कनेक्शन इसके साथ देना होगा, और एक यहाँ से ला करके इसका जो कनेक्शन होगा वो इसके साथ होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह का op amp जो है हमारा दिखता है, ठीक है। आप यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव डाल सकते हैं। जब आप op amp को मैप कीजिएगा इस Pin diagram में, IC Pin diagram में, तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, है ना। बहुत जगह पर ऐसा होगा कि यहाँ पर ये सीधे चला जाता है, हम लोग का थोड़ा सा मुड़ गया क्योंकि सामने सामने बन गया है पिंस। ओके, तो किस तरीके से मैप करना ये समझ गए। अब देखिए हम लोग देख लेते हैं एक बार सिग्निफिकेंस किसका, 741 का सिग्निफिकेंस, है ना, सिग्निफिकेंस ऑफ 741। अब आईसी के साथ ये 741 एक्चुअली में क्यों लगाया है, ठीक है, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। एक्चुअली में ये जो 7 है, ठीक है, ये स्टैंड करता है नंबर ऑफ वर्किंग पिन्स के लिए, है ना, number of working, working pins, या फिर आप फंक्शनिंग पिन्स भी कहते हैं, कह सकते हैं, ठीक है। नंबर 7 किसके लिए स्टैंड कर रहा है, ये स्टैंड कर रहा है नंबर ऑफ वर्किंग पिन्स के लिए। अभी इस Pin diagram में देखिएगा तो पिन 8 को छोड़ करके सातों पिन्स के, के कुछ ना कुछ फंक्शन है, तो ये 7 पिन्स वर्क कर रहा है, बट एक पिन नॉट कनेक्टेड है, है ना। चलिए न, ये जो हमारा 4 वाला है, ये जो 4 है, ये किसके लिए स्टैंड करता है भाई, इसको थोड़ा देख लीजिए। एक्चुअली में 4 स्टैंड करता है नंबर ऑफ इनपुट के लिए, है ना, नंबर ऑफ इनपुट्स के लिए वर्क करता है, ये स्टैंड करता है, ठीक है। अभी अगर आप Pin diagram में देखते हैं तो यहाँ पर कितने नंबर ऑफ इनपुट्स हैं, 2 और 3, ये दो इनपुट्स हैं, एक इन्वर्टिंग इनपुट एक नॉन इन्वर्टिंग इनपुट। साथ ही साथ 4 और 7 ये भी तो इनपुट ही है ना, चाहे आप बाहर से ही ना इसको कुछ पावर सप्लाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर टोटल 4 इनपुट्स हो गए। अब देखते हैं 1 किसके लिए स्टैंड कर रहा है, ठीक है, तो 1 स्टैंड करता है आपका नंबर ऑफ आउटपुट के लिए, ठीक है, नंबर ऑफ आउटपुट के लिए, ठीक है। तो समझ में आ रहा है ये सिग्निफिकेंस है 741 का। 7 का मतलब नंबर ऑफ वर्किंग पिन्स, 4 का मतलब नंबर ऑफ इनपुट्स, 1 का मतलब नंबर ऑफ आउटपुट, है ना। मतलब इन दोनों को ऐड कर दिए तो कितना हो गया 5, 7 में से 5 माइनस करेंगे तो 2, है ना। इनमें से दो पिन्स कौन कौन से हैं, ऑफसेट नल और ऑफसेट नल, ठीक है, और एक पिन एनसी, तो हो गया 8 पिन्स। ओके, तो सिग्निफिकेंस भी आशा है आपको समझ में आया होगा। और जो IC 741 का जो जनरल सा कंसेप्ट हम लोगों ने लिया, तो वो आशा है कि आपको ये समझ में आया होगा। और अगर आपको कुछ लग रहा है कि कुछ पूछना या डाउट है या कुछ टॉपिक है आपके पास, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। ओके, तो चलिए आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं हम लोग, जहां पर हम लोग इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर्स की बात करेंगे।